हाई एवरिवन आप सभी को फिर से नई वीडियो पे स्वाग आता है तो दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वलाओं की यूटूब पे वीडियो को अपलोड करने का सही तरीका क्योंकि आप लोगों को यूटूब पे वीडियो को अपलोड करने का सही तरी का मालूम नहीं होगा तब तक आप लोगों को वीडियो बाइरल नहीं होगा तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वलाओं की यूटूब पे वीडियो को अपलोड करने का सही तरीका क्या होता है जिससे कि आप लोगों को जो वीडियो होगा यूटूब पे सर्च में चला जाएगा और जो ही आप लोगों को वीडियो यूटूब पे सर्च में चला जाएगा तो आप लोगों को वीडियो 100% गरेंटे के साथ कातांकी बाइरल हो जाएगा तो आज की वीडियो आपके लिए काफी महत्पूर्ण पॉइंट है तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने वला हूँ कि यूटूब पे वीडियो को अपलोड करने का सही तरीका क्या होता है जिसी कि आप लोगों को वीडियो 100% गैंटी के साथ सर्च में चला ज चाते हैं तो मेरा नाम है सिर्यांस कुमार आप देख रहें आपनी यूटूब चैनल टेक्निकल इजी सपोर्ट और मैं आप लोगों को एक बात और भी बता देना चाता हूँ कि मेरे टेलिगरम चैनल को अभी तक जोइन नहीं किया है तो मेरे टेलिगरम चैनल का लिंक डि कर लिजिए ताकर आगे की आने विडियो के नोटिफिकेशन जोगा आपके समने जल्द ही पहुंच जागा तो चलिए आज की इस वीडियो में आप लोगों को पताने वाला हूँ कि आपने वीडियो को सही तरिका से अपलोड कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों यूटूब के व लोगों पर किलिक करने के बाद आप लोगों को टर्ण वान इनको गो इंट पर किलिक करना है इस पर किलिक करने के बाद आप लोगों को सर्च टाइप में सर्च करना है आप अपने वीडियो को किस टाइप की बनाए है उस टाइप के अनुसार यहाँ पर आप लोगों को कि तो चलिए मेरा वीडियो है कि यूटूब पे वीडियो अप्लोड कईसे कर सकते हैं तो मेरा टाइटल है तो मैं अपना टाइटल को हैंपर सर्च कर लेता हूं तो यहां पर देख रहे हैं कि यूटूब का खेल जो कि यूटूब पे यूटूब पे वीडियो इतना सर्च करने के बाद यहां पर देख रहे हैं कि बहुत सारा क्योड सर्च यहने कि यूटूब खुद दे देता है समझ गें तो मेरा सबसे पहला पॉइंट है जो YouTube पर रेंग कर रहा है वो keyword है YouTube के वीडियो अप्लोड करने का सही तरिका तो मैं सबसे पहला keyword को यहाँ पर से copy कर लेता हूँ कोपी करने के बाद आप लोगों को पेस्ट कर देना है और आप लोगों को इस तरह से लखीर देख करके इस तरह से लखीर देखकर उसके बाद आप लोगों को फिर से ब्याक जाना है ब्याक जाने के बाद आप लोगों को दूसरे keyword को डाल देना है दूसरे keyword को भी कोपी कर ल बैग प случае किल्क करने की बाद आप लोगों कुछ इस तरह से इंटरफिेस खुल करा जाएगा उसके बाद आप लोगों को सब्से पहले पुएंट फे पुछा जाएगा title, कहाanne, आप जो copy किये हैं उसको यहां पर आप लोगों को paste कर देना हैस तरह से, paste करने के बाद आप लोगों को फिर से कुछ ने करना है, उसके बाद यहां पर आप लोगों को इस तरह से कुछ नहीं करना है उसके बाद आप लोगों को अपलोड ये वीडियो पर क्लिक कर देना है अपलोड पर क्लिक करने के बाद यहां पर देख रहे हैं कि मेरा प्रोसेसिंग में वीडियो लग चुका है तो यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर कुछ नहीं करना है आप लोगों को सीधे YTA Studio Application के अंदर जाना है तो चलिए मैं अपने YTA Studio Application को उपियन कर लेता हूँ YTA Studio Application को उपियन करने के बाद आपके समने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल करा जाएगा उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को Contact पर क्लिक करना है Contact पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को वीडियो इस तरह से सो हो जाएगा उसके बाद आप लोगों को वीडियो पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को Pencil वाले बेटन पर क्लिक करना है पेंसील वाले बेटन पर क्लिक करने के बाद यहां पर आप लोगों को अच्छे keyword से description को भरना है आप लोगों को description भी भरने के लिए नहीं आता है आप लोगों को कोई प्रेशान होने की बात नहीं है तो आप लोगों को सीधे बैग जाना है बैग जाने के बाद आप लोगों को फिर से YouTube application को open करना है और आप लोगों को यहां से बैग जाना है बैग जाने के बाद यहां पर आप लोगों को search type में search करना है यहने कि आपने वीडियो को किस type के बनाए है आप यहां पर keywords को search कर लेना है तो मेरा वीडियो है कि यूटूब पे वीडियो को अपलोड करने का सही तरीका तो मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ तो यहाँ पर देख रहे हैं कि यूटूब पे वीडियो को सर्च करने के बाद यूटूब खुद यहाँ पर बहुत से क्योड को दे देता है तो आप लोगों को ये सभी code को copy कर लेना है, ठीक है, तो आप लोगों को copy करने के लिए नहीं आता है, आप लोगों को screenshot ले लेना है, ठीक है, इसको इस तरह से screenshot ले लेना है, screenshot लेने के बाद आप लोगों को copy कर लेना है, समझ गए, इसी तरह से आप लोगों को copy यहां से कर ल आप लोगों को सटा देना है इस तरह से तो चले मैं यहां पर से फटाक से सटा देता हूं तो यहां पर देख रहे हैं कि मैं पूरा अच्छी तरीका से सटा दिया हूं तो इस तरह से और भी आप लोगों को कीवड को कोपी करना है और यहां पर आप लोगों description में अच्छी तरीका से भढ़ देना है description को भढ़ने के बाद आप लोगों को यहां पर पूछा जाएगा tag ढ़ने के लिए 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 यहांप लोगों को ज्यदा कुछ सर्च करने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को यहीं से आप लोगों को इसको कोपी करना है और आप लोगों को यहाँ पर ट्याग में पेस्ट करते जाना है ठीक है इस तरह से आप लोगों को कोपी करना है और आप लोगों को डिस्क्रिप्शन यहाँ ट्याग में पेस्ट करते जाना है जितना आप लोगों ट्याग लेगा उतना आप लोगों के पेश्ट कर देना है उसके बाद आप लोगों कुछ नहीं करना है उसके बाद आप लोगों को जब भी वीडियो को अपलोड करने का यह निकी पावलिक करने का समय आएगा आप लोगों को यहां पर पावलिक पर किलिक करके उसके बाद को save कर देना है आप लोगों को वीडियो यूटुब पर पावलिक हो जाएगा उसके बाद यह वीडियो इस तरह से upload किजिए आप लोगों को वीडियो 100% आप लोगों को search में जाएगा टो इस तरह से आफ लोगों को भी video को upload करना चाहिए ठीख है तो दोस्तों उमीद करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को पता चले ही गया होगा कि हम अपने वीडियो को सही तरीका से अपलोड कैसे कर सकते हैं सारी जानकार इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को मिली गया होगा यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा है हमें कोमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वाल पर सेलेक्ट कर लेजिए ताकि आगे की इसी तरह से वीडियो आएगा तो आपके सब्सक्राइब नोटिपिकेशन जल्द ही पहुंच जाएगा तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अब तक के लिए जयाहिन बंदे मातरम